jio call forwarding kaise hataye. अगर दोस्तों आप jio sim का इस्तेमाल करते हो और ऐसे में आप जो यहाँ पे call forwarding किए थे, आप उस call forwarding को हटाना चाहते हो अपने मोबाइल से, तो आप इसको कैसे हटा सकते हो, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। आप सबसे पहले हम यहाँ पे ओपन करते हैं अपने डायलर को। डायलर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जो सब कुछ काम आपको जो अपने डायलर से अभी करना होगा। अगर आपने दोस्तों यहाँ पे जो है jio sim का इस्तेमाल करते हो और आप जो यहाँ पे यहाँ पे जो किसी की कॉल को जो फॉरवर्ड की थी, मतलब आप दूसरे नंबर पे या किसी नंबर पे आपकी जो call forwarding की थी, आप उसको आप बंद करना चाहते हो, उसको यहाँ पे जो है स्टॉप करना चाहते हो, तो ये आप कैसे कर सकते हो। उसके लिए कोई भी आपको फालतू की एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करने की पड़ेगी। आपको जस्ट अपना मोबाइल का जो ये जो डायलर है इसको यहाँ से ओपन करना है। अब इस डायलर को ओपन करने के बाद देख सकते हो ये हमारा डायलर जो यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब डायलर ओपन हो जाने के बाद अभी आपको यहाँ पे एक छोटा सा एक कोड एंटर करना है। यहाँ पे देखो स्टार फोर वन थ्री, तो देखो ये वाला आपको जो यहाँ पे जो है डायलर के अंदर ओपन करना है। डायलर ओपन करने के बाद इस छोटे से कोड को आपको जो है एंटर करना होगा। अगर आपका jio sim का ये कार्ड यूज़ करते हो, ठीक है, jio sim का सिम कार्ड यूज़ करते हो तो तभी आप यहाँ पे यही वाला आपको जो है कोड को एंटर करना है। उसके बाद कॉल करना है। उसके बाद देखो ध्यान से सुनो,
ಕರೆಯ forwarding ಅನ್ನು ಇದೀಗ ನಿಷ್ಕ್ರಿಯಗೊಳಿಸಲಾಗಿದೆ.
देखो
आपके नंबर पर call forwarding निष्क्रिय कर दिया गया है। Call forwarding has been deactivated on your number.
तो अभी यहाँ पे क्या होगा कि दोस्तों आप जैसे आप इस नंबर को यहाँ पे एंटर करके कॉल करोगे तो यहाँ पे आप फोर आपका जो है call forwarding जो स्टॉप हो जाएगा, call forwarding जो यहाँ पे हट जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप call forwarding को जो है call forwarding को स्टॉप कर सकते हो, हटा सकते हो। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना। और ये तरीका सिर्फ जियो यूज़र के लिए। अगर आपका यहाँ पे कोई अदर नंबर है एयरटेल वी आई, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं कमेंट बॉक्स के अंदर पिन कर दूंगा जिस जिसका सिम का कोड क्या क्या है call forwarding हटाने का। तो मिलते हैं गाइस किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ।